दोस्तों इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि अपने गले में हरकतें कैसे पैदा करें जनक तोरी बाजे पायलिया जनक जनक तोरी बाजे पायलिया प्रीत के गीत सुनाओ पायलिया जनक जनक तोरी बाजे पायलिया गमपाः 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 जनक जनक तोरी बाजे बाय लिया हख़्ज प्रकाणी अद Venice रहाद अ侍 रहाद प्रकाणी भोत Engels बार सि ether जनक जनक तोरी बाजे पाय लिया जनक जनक तोरी बाजे पाय लिया हलो दोस्तों अनोशकार आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार स्वागत है मैं एक ऐसी टेक्निक शेयर करूँगा जो मैंने अपने गुरू जनक से सिखी हुई है की हुई है और वही टेक्निक मैं आपको बताऊंगा दोस्तों मैं जो भी टेक्निक बताता हूँ आपको जो भी चीजे बताता हूँ वो खुद मैंने सीखी हुई है अपने कॉलेज में अपने गुरु जी से वही चीज़ें मैं आपको बताता हूँ ऐसा ने की कुछ भी बता दिया मैं कॉलिफाइड मुजिशें हूँ दोस्तों मैं अभी म्यूजिक में पी एचडी कर रहा हूँ तो दोस्तों आईए जानते हैं कि अपने गले में हरकते कैसे पैदा करें दोस्तों ये टेकनिक बहुत ही आसान है इस टेकनिक में आपको हर स्वर को हिला के बुलना है 9 बार या 12 बार या 10 बार जितना भी आपको comfortable लो इसमें आपको स्वारु को हिलाना है स्ट्रेस दे कर ERIC आपका जो भी सा है वह 저 शुरू करें पहला काला, č problème 14 काला या पांच्वा काला जो भी आपका सा है फिर उस स्वार को 8 वार या 10 वार या भार पर हिला है ज intentar भी साह कि जलता हुआ तीसे शाह साह कि इस तरह से हिलाना है जितना ज्यादा विश्ट्रेश देंगे जितना अपने गले को फॉर्स तरके आप उसमें मुवमेंट लाएंगे उतना जल्दी आपके गले में हरकते आएंगे उतना क्लियर आपके गले में जो दाना वनेगा वो उतना क्लियर होगा साओ गया रहे हो गया अब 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 यह ध्यान देना है कि आपका जो थ्रोट है कंट है वह प्रॉपर मूव कर रहा है आपको लगेगा एक मुवमेंट हो रहा है अगर मुवमेंट नहीं हो रहा है तो समझ लेजिए आप सही रियाज नहीं कर रहा है आपको मूव करना है मुवमेंट उसमें इस्ट्रेश देके मुवमेंट लाना है और हिलाना है लाइक जैसे मैं बता रहा हूँ हूँ मा मा पा दा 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 थे किसी प्रकार नी नी इसी प्रकार साथ फिर अब रो में भी आप इसी तरह आईए पहले नी फिर दा फिर बा फिर मा फिर गा फिर दे फिर साथ हर स्वर पे प्रॉपरली स्ट्रेश देना है आप ऐसे भी समझ सकते कि हर स्वर को बार बार बोलना है फिर से बोलना है बिना रुके साथ मैं सोरों को बार बार बोलना हूं बीना रुके यह आप आठ बार हो दस बार हो बार बार हो अपने हिसाब से टै कर ले और ऐसे रियास करें दोस्तों अगर आप एक महिना ऐसे रियास कर लेंगे आदे गंडे तो आप देखेंगे कि आपके गले में एक लचट पैदा हो रही है जिससे आप हरकतें आराम से लेने लगेंगे और दोस्तों यह तुम्हें ने शुद्ध स्वरों पर इसका रियास किया जब आप शुद्ध स्वरों पर इसे कर लें फिर इसे विक्रित स्वरों पर करें कोमल स्वरों पर करें और तिव्र स्वर पर करें जैसे मैं रे कोमल रे तो मुद्धे की बात जो आपको समझनी है वो ये कि आपको हर स्वर पर रुक के उसे आठ वार या दस वार या बारा बार फिर से बोलना है बिना रुके हुए अपने गले को हिलाना है मूफ कराना है इस्ट्रेस देकर अगर दोस्तों आपको बात समझ वेना आई हो तो आप कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मैं उसे रिप्लाइ करने की पूरी कुश्च करूंगा मैं आप सभी के कॉमेंट्स पढ़ता हूं तो उसके लिए आप चिंदा ना करें जिसका रिप्लाइ मुझे करना होता है मैं कर देता हूं तो दोस्तों मुझे आशा है ये ट्रिक आपको पसंद आई होगी अगर आई है तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें अगर आप इस ट्रिक के बारे में अपने दोस्तों को बताना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शेर भी कर सकते हैं आप मेरे साथ फेस्बुक पर भी जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं तो दोस्तों धंडी कापी बढ़ चुकी है और इस समय रात के करीब बाने बारा बज रहे हैं और मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूं तो धंड का मजा लीजे और मेरे वीडियो इसी त नातर होंगा तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए